जब भी घर में कोई बच्चा जन्म लेने वाला होता है, उसके कई महीने पहले से ही कभी उसके चाचा तो कभी उसके दादा के द्वारा बच्चे का नामकरण शुरू हो जाता है। आप में से कई ऐसे लोग होंगे जिनका नाम उनके माता पिता ने नहीं बल्कि उनके चाचा चाची ने रखा होगा। लेकिन अब समय बदल रहा है। ऐसे में बच्चों का नाम रखना तो दूर, बच्चों के नाम से ही ऐसी मारपीट परिवार में हो जा रही है जिसमें खून खराबा तक होने लग रहा है। घर में बच्चा हुआ हो उसकी खुशी मनाने के बजाय क्या आपने सोचा है कि उसी मासूम की वजह से उसके परिवार वाले अस्पताल में जिंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहे होंगे? नहीं ना, लेकिन ऐसा हुआ है, वो भी बिहार के बेतिया में, जहां नवजात के नाम रखने को लेकर परिवार वालों के बीच मारपीट हुई, वो भी ऐसी जहां ईंट पत्थर चलने लगे, जिसमें कई लोग घायल हुए तो कई लोग अस्पताल में भर्ती हैं। तो क्या है पूरा मामला हम आपको बताते हैं, लेकिन उसके पहले नमस्कार, आप देख रहे हैं Janta Junction और मैं आपके साथ वंदना, कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ। बिहार के बेतिया में बच्चे के नामकरण को लेकर दो चचेरे भाइयों में मारपीट हुई। अभी तक आपने परिवार में टूट और भाइयों में मतभेद, पैसे रुपए, घर के बंटवारे तो कभी पिता के जमीन को लेकर सुनी होगी, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे विवाद की वजह बता रहे हैं जहां बच्चे के नामकरण को लेकर एक दूसरे का सर फोड़ा गया, अस्पताल में परिवार वाले भर्ती कराए गए। बता दें मामला बेतिया के नया टोला इंदिरा चौक का है, जहां एक छोटे से बच्चे को लेकर परिवार वालों ने खूब लाठी डंडा चलाया, ईंट पत्थर तक चलने लगे, जिसके बाद एक परिवार के तीन महिला और छह पुरुष यानी कि नौ लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिनका इलाज बेतिया के जीएमसीएच में कराया गया है। लोगों की माने तो बेतिया के इंदिरा चौक के पास रहने वाले इरशाद, जिन्हें लोग काजू के नाम से भी पुकारते हैं, उनके बेटे का नाम फैजान है, लेकिन उनके पड़ोसी जो कि इरशाद के चचेरे भाई भी लगते हैं, यानी कि करीम, जिससे इरशाद की लड़ाई हुई है। और वजह ये थी कि करीम के घर में एक बच्चे ने जन्म लिया जिसका नाम करीम ने भी फैजान रख दिया, यानी कि इरशाद और करीम दोनों के घर में फैजान नाम का बच्चा था। और यही वजह थी जिसको लेकर दोनों परिवार के बीच पहले तो बहस हुई, कहासुनी हुई, लेकिन धीरे धीरे बात इतनी बिगड़ गई कि देखते ही देखते ईंट और पत्थर की बारिश होने लगी और सिर्फ बच्चों के नाम को लेकर परिवार वाले एक दूसरे के दुश्मन बन गए। मामला इतना बढ़ गया कि लाठी डंडे ईंट पत्थर दोनों परिवार में चलने लगे और नौ लोग इस बच्चे के नाम वाले विवाद में घायल हो गए। बता दें जिनमें एक परिवार से सात लोग थे और दूसरे परिवार के दो लोग शामिल थे जो घायल हुए और जिन्हें अस्पताल में भर्ती करवाकर इलाज करवाया गया। आसपास के लोग भी जब मामले को रफा दफा यानी कि मामले को शांत करवाने पहुंचे तो उन्हें भी वहां मारपीट का सामना करना पड़ा, उन्हें भी वहां काफी चोट लगी और अब पुलिस इस पूरे मामले की जांच कर रही है।
ऐसे में इस पूरे मामले को बताने का मकसद हमारा यही था कि आखिर कैसे आखिर कैसे कोई एक बच्चे के नाम को लेकर इतना घिनौना काम कर सकता है। एक वक्त था जब बच्चे के नामकरण को लेकर पूरा परिवार ही नहीं बल्कि पूरा गांव अपनी राय रखता था, लेकिन आज ऐसा समय आने लगा है जहां लोग घमंड और गुस्से में खुद को इतना मशगूल कर चुके हैं कि बच्चे की आने की खुशी नहीं बल्कि एक बच्चे एक बच्चे का नाम अगर दूसरे बच्चे को दिया जाता है तो उसका गम लोगों को सताने लगता है और लोग बवाल खड़े कर देते हैं, लोग मारपीट शुरू कर देते हैं। ऐसे में जब ये बच्चा बड़ा होगा उसे पता चलेगा कि उसके नाम को लेकर परिवार वाले अस्पताल में भर्ती हुए थे, उसके नाम को लेकर इतना बड़ा विवाद हुआ था जिसमें कई लोगों का सर फूटा था, कई लोग घायल हुए थे, कई लोग अस्पताल में भर्ती करवाए गए थे, तो उन बच्चों पर क्या असर पड़ेगा ये आप, हम और पूरा समाज जानता है। तो ऐसे में छोटी-छोटी बातों पर लाठी डंडा चलाने के बजाय बातों को प्यार से सुलझाया जा सकता है, जिससे किसी को परेशानी भी नहीं होगी और आने वाली पीढ़ी भी ऐसी हरकतों से खुद को बचा सकेगी, वो ऐसी हरकत करने पे नहीं तुलेगी। क्योंकि अगर ये दोनों बच्चे बड़े होते हैं और उनको पता चलता है कि ऐसा विवाद हमारे नाम को लेकर हुआ था और इतना बड़ा विवाद हो गया था कि अस्पताल तक परिवार वाले जा पहुंचे थे, अस्पताल में भर्ती करवाए गए थे, तो उनमें बहुत ही बुरा असर पड़ने वाला है और हो सकता है कि आने वाले समय में उन दोनों बच्चों के बीच भी झड़प देखने को मिले। ऐसे में ऐसे में परिवार वालों को भी सोचने की जरूरत है, समाज को भी सुधरने की जरूरत है कि किसी भी बात को झड़प मारपीट से ही नहीं बल्कि प्यार से अच्छे से बैठकर बात करके भी सुलझाया जा सकता है। लेकिन ये मामला तो कुछ अजीब ही था। इसमें एक नाम को लेकर, एक नामकरण को लेकर जब बच्चा घर में आता है, बच्चे का जन्म होता है तो पूरा गांव खुशी मनाता है, लेकिन यहाँ खुशी के बजाय मारपीट देखने को मिली है। ऐसे में पुलिस आगे मामले की जांच तो कर रही है, लेकिन परिवार वाले जब तक नहीं समझेंगे तब तक आगे भी कई ऐसे झड़प हमें देखने को मिल सकते हैं। ऐसे में इस पूरे मामले को हमें बताने का मकसद यही था कि आप समझे, बातों को समझे और लड़ाई झगड़े नहीं बल्कि प्यार मोहब्बत से हर एक मामले को सुलझाने की कोशिश करें। ऐसे में इस पूरे मामले को लेकर आप क्या अपनी राय रखना चाहते हैं, किस तरीके से इस ऐसे लोगों को देखते हैं, ऐसे लोगों को क्या कुछ आप अपनी राय के द्वारा बताना चाहते हैं, कैसे उनको समझाना चाहते हैं, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर साझा करें ताकि वो लोग भी समझ पाए कि ऐसा करना गलत है, लोगों को सुधरने की जरूरत है। ऐसे में अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, इसमें जो भी जानकारी हमने आपको दी है जिससे हो सकता है आने वाली पीढ़ी पर कोई अच्छा असर पड़े, तो आप हमारे वीडियो को जरूर दूसरों के साथ साझा करें, यानी कि हमारे वीडियो को आप शेयर करें, लाइक करें और साथ ही आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय भी हमें जरूर बताएं। तो ऐसे में ऐसे ही अन्य अपडेट्स के लिए देखते रहे जनता जंक्शन। धन्यवाद।